फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम हरिओम गुप्ता, आप देख रहे हैं HG all information. तो फ्रेंड्स, ये टेस्ट सीरीज से पंद्रह क्वेश्चन हैं जो कि बायोलॉजी से लिए गए हैं। और इससे पहले फ्रेंड्स मैंने चौदह पार्ट और भी बना दिए हैं बायोलॉजी के ही मॉक टेस्ट के। तो अगर आपने नहीं देखा तो आपको लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो आप देख सकते हैं। साथ ही आप सिलेबस के प्रीवियस ईयर के एंड मॉडल पेपर की वीडियो आप चाहें तो चैनल पर डाल दिए गए हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तीनों के हैं, तो आप देख सकते हैं। जो कि फ्रेंड्स बी फार्मा और डी फार्मा एंट्रेंस इन वालों के लिए ज़्यादातर बनाया गया है। तो चलिए हम देखते हैं टेस्ट के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, दस क्वेश्चन लगभग हैं। तो उससे पहले फ्रेंड्स यदि आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड आप Telegram group पे ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको पीडीएफ और कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन वहां पे मिल जाएगी। बाकी अगर आपको कुछ पर्सनली पूछना है तो आप मुझे फ्रेंड्स Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, Instagram का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन को। तो क्वेश्चन नंबर वन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से वस्तुओं का कौन सा समूह स्तनियों के समान शरीर के तापमान को उच्च एवं स्थिर बनाए रखता है? तो क्वेश्चन नंबर वन का कहने का अर्थ है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से जंतुओं का कौन सा समूह स्तनियों के समान शरीर के तापमान को उच्च एवं स्थिर बनाए रखता है? तो कौन सा वह समूह है फ्रेंड्स जो कि स्तनियों के समान शरीर का तापमान उच्च एवं स्थिर बनाए रखता है? तो इसमें चार ऑप्शन है फ्रेंड्स, सरीसृपों का, उभयचरों का, पक्षियों का, मछलियों का। तो इनमें से सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पक्षियों का। कौन सा समूह हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, पक्षियों का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है फ्रेंड्स, पक्षियों में दांत किस प्रकार के होते हैं? पक्षियों में दांत किस प्रकार के होते हैं? तो उसमें भी चार ऑप्शन दिए गए हैं फ्रेंड्स, और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुपस्थित, मतलब दांत होते ही नहीं हैं। क्या हो जाएगा? पक्षियों में दांत नहीं होते, जो पक्षी होते हैं फ्रेंड्स उसमें दांत नहीं होते हैं, तो याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे डी ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, अनुपस्थित, मतलब दांत नहीं होते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर थ्री, राइबोसोम्स किसके बने होते हैं? क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? राइबोसोम्स किसके बने होते हैं? तो फ्रेंड्स जैसे ऑटोसोम राइबोसोम्स होते हैं ना, तो ऐसे राइबोसोम्स किसके बने होते हैं यही बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आरएनए एवं प्रोटीन के। किसके बने होते हैं? राइबोन्यूक्लिक एसिड, आरएनए एवं प्रोटीन के। तो इसमें बेसिकली राइबोसोम्स पूछा है फ्रेंड्स। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाकी इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी है, आरएनए एवं प्रोटीन के बने होते हैं। बाकी तो फ्रेंड्स टेस्ट के वीडियो जो कि आपको पढ़ा दिए गए हैं उसमें से क्वेश्चन है, तो एक प्रकार से आपके टेस्ट ही हैं। तो जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता तो ऐसे टेस्ट देते रहिए फ्रेंड्स, क्योंकि चौबीस घंटे में सिर्फ एक वीडियो मैं अपलोड करता हूँ। बाकी इसके अलावा आपका जो भी सब्जेक्ट है उस पर पूरी फोकस कीजिए फ्रेंड्स। एन हो सके तो पढ़िए, और अपने जो क्लास ट्वेल्थ के नोट्स हैं उसे पढ़िए, इलेवंथ को छोड़ दीजिए, और सॉल्व वगैरह करने के बारे में मत सोचिए, जितना हो सके MCQ पूरा पढ़ लीजिए।
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर है फ्रेंड्स, लाइबोसोम्स प्रायः पाए जाते हैं। तो लाइसोसोम्स जो है फ्रेंड्स वो प्रायः किसमें पाए जाते हैं? चार ऑप्शन है, जंतु कोशिका में, बी है पादप कोशिका में, सी है दोनों ए व बी में, और डी है जीवाणु कोशिका में। तो इसका सही आंसर है फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, जंतु कोशिका में। राइबोसोम्स सॉरी लाइसोसोम्स कहाँ पाए जाते हैं? जंतु कोशिका में पाए जाते हैं। अगला question, question number five friends, बहुत ही मस्त क्वेश्चन है, मतलब अच्छा क्वेश्चन है। स्तनियों के लिए आवश्यक वसी अम्ल होते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है? स्तनियों के लिए आवश्यक वसी अम्ल होते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे वसी अम्ल जो हैं तो आपको बताना होगा, क्योंकि क्वेश्चन मैंने दो तीन बार करा दिया है, इसलिए क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लिनोलिक एवं लिनोलिनिक। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, लिनोलिक तथा लिनोलिनिक, यही अम्ल वसी अम्ल होते हैं स्तनियों के आवश्यक, ऑप्शन नंबर ए। अगला है क्वेश्चन नंबर छः है फ्रेंड्स, सामान्य वसा के अणु को क्या कहते हैं? तो जो फ्रेंड्स सामान्य वसा के अणु होते हैं उनको क्या कहते हैं? चार ऑप्शन है, ग्लिसरा ग्लिसराइड, बी है ट्राईहाइड्राइड अल्कोहल, और सी है आइसोप्रोनोसाइड्स, और डी है ए व सी। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ग्लिसराइड। क्या कहते हैं सामान्य वसा के अणुओं को? ग्लिसराइड कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए। अगला है क्वेश्चन नंबर सेवन है फ्रेंड्स, आमाशय से किसका स्रावण होता है? तो आमाशय से किसका स्रावण होता है? चार ऑप्शन है, आंत्रीय रस का, बी है पित्त रस का, सी है जठर रस का, और डी है अग्नाशयी रस का। तो आमाशय में किसका होता है फ्रेंड्स? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जठर रस का। किसका होता है स्रावण? जठर रस का। बाकी कुछ लोग फ्रेंड्स यहाँ पे पित्त रस का ऑप्शन मारकर चले आते हैं, बट ये गलत हो जाता है, पित्त रस का नहीं होता है। इसमें जो आमाशय में पूछा है तो उसमें आमाशय में जठर रस का स्रावण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से कौन पेप्सिनोजन का स्रावण करने वाली कोशिकाएं हैं? तो क्वेश्चन नंबर एट भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इसमें पूछा है निम्नलिखित में से कौन पेप्सिनोजन का स्रावण करने वाली कोशिकाएं हैं? तो इसमें सही आंसर हो जाएगा friends option number C, endro endocrine कोशिकाएं। क्या हो जाएगा? एंटी रो एंड्रोक्राइन कोशिकाएं, ऑप्शन नंबर सी। बाकी आप लोग पढ़ लीजिए फ्रेंड्स, और इसका सही आंसर तो ऑप्शन नंबर सी है। बाकी क्वेश्चन फ्रेंड्स जो है कई तरह से घुमाया जाता है, क्योंकि एक दो बार मैंने देखा एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, तो क्वेश्चन इस बार थोड़ा इसमें देखिए सरल तरीके से, बट इसमें बहुत ज़्यादा घुमा देता है, इसी क्वेश्चन को बहुत बड़े में कर देता है, लेकिन जहाँ घुमा फिरा कर एक पेप्सिनोजन का स्रावण करने वाली कोशिकाओं का नाम ही बताना होता है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी है एंटीरोएंडोक्राइन कोशिकाएं, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन भी अच्छा क्वेश्चन है, सभी क्वेश्चन अच्छे हैं फ्रेंड्स, मतलब थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं थोड़े। तो क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, कितनी ऊंचाई पर जाने पर व्यक्ति मूर्छित होने लगता है जो उसे ओ टू सिलेंडर की आवश्यकता होती है। तो क्वेश्चन नंबर ये है फ्रेंड्स, कोई इंसान है या कोई भी है जो काफ़ी ऊंचाई पहाड़ों पर चला जाता है और वह व्यक्ति कब मूर्छित होने लगता है या कितनी ऊंचाई पर मूर्छित होने लगता है कि उसे ओ टू सिलेंडर की आवश्यकता हो पड़ती है। तो इसमें सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, पैंतीस सौ से चालीस, पैंतीस सौ से चार हज़ार मीटर की ऊंचाई पर। कितने पे? पैंतीस सौ से चार हज़ार मीटर की ऊंचाई पे जब ऊपर चला जाता है कोई तो उसे ओ टू सिलेंडर की आवश्यकता होती है, ऑप्शन नंबर डी सही है। अगला लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, लास्ट क्वेश्चन क्या है, किसी दुर्घटना में एक व्यक्ति के सीने में बिना फेफड़ों को क्षति पहुंचाए सुराख हो जाते हैं, क्या यह श्वसन को प्रभावित करेगा? अगर हाँ तो किस प्रकार? तो इसमें क्या है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर दस है, किसी दुर्घटना में व्यक्ति या किसी दुर्घटना में एक व्यक्ति के सीने में बिना फेफड़ों की क्षति पहुँचाए, मतलब फे दुर्घटना हो जाती है, एक्सीडेंट हो जाता है और इसमें फेफड़ों में कोई नुकसान नहीं पहुंचता, फिर भी उसमें सुराख हो जाते हैं, तो क्या यह श्वसन को प्रभावित करेगा? क्या यह श्वसन सांस लेने में प्रभावित होगा या कुछ दिक्कत करेगा? अगर हाँ तो किस प्रकार से करेगा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, श्वास का रुक जाना। क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, श्वास का रुक जाना, यही प्रभावित करेगा। और लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, जो कि आप लोगों के इसका आंसर आपको ही देना है, तो मैं इसका क्वेश्चन का पढ़ देता हूँ। रुधिर का पीएच होता है या पीएच मान होता है, बहुत सिंपल आंसर फ्रेंड्स, आप लोग कमेंट में बताइएगा। बाकी मैं इसका सही आंसर आपको टेलीग्राम में दे दूंगा, आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। अगर जब वैसे अपने क्वेश्चन का आंसर फ्रेंड्स ज़रूर दिया कीजिए, बहुत लोग नहीं देते, बाकी एक दो लोग बस सिर्फ देते हैं, तो थोड़ा आप लोग सभी लोग क्वेश्चन का आंसर दिया कीजिए। तो ये थे फ्रेंड्स टेन क्वेश्चन, ये इसको तो लेकर इलेवन हो गए, बट ये आपके लिए एक है। तो कैसी लगी वीडियो मुझे कमेंट बताइएगा, और आपकी तैयारी कैसी चल रही है मुझे ये भी कमेंट बताइएगा, और आप अपने कॉलेज के बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन जुटा चुके हैं या जुटा रहे हैं उसके बारे में काफ़ी रिसर्च करते रहिएगा फ्रेंड्स। बाकी कुछ पूछना हो तो आप मुझे कमेंट में और Instagram पे मैसेज कर सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।